C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है ये श्रृंखला महान विभूतियाँ। इस श्रृंखला के अंतर्गत सुनते हैं एक वार्ता, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, एक अद्वितीय व्यक्तित्व।
पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्म 25 सितंबर 1916 को ब्रजभूमि मथुरा ज़िले के नांगला चंद्रभान नामक गाँव में हुआ था। यह परिवार निम्न मध्यवर्गीय कहा जा सकता है। इनके पर पितामह पंडित हरिराम उपाध्याय प्रख्यात ज्योतिषी थे। बचपन से पंडित दीनदयाल उपाध्याय को दीना कहकर प्यार से पुकारा जाता था। आपको यह जानकर अत्यंत आश्चर्य होगा कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय और भारत का स्वाधीनता संग्राम के अंतिम चरण का इतिहास बिल्कुल उनके जीवन के समानांतर चल रहा है। इसलिए यह ध्यान देने वाली बात है कि एक अत्यंत निर्धन, निष्ठावान सनातनी परिवार के बालक को अपनी जीवन की विसंगतियों से, वो विसंगतियाँ क्या थीं? एक एक उनके स्वजनों का देहांत, पिता का देहांत, कुछ दिनों में माँ का देहांत। इस तरह से एक ऐसा जीवन जो स्वयं ही निसंग हो रहा हो, अनिकेत हो रहा हो, और निजी जीवन के समापन के साथ ही जो निजी जीवन के समाप्त होने से सार्वजनिक जीवन शुरू हो जाता है, ये क्रम है उनके जीवन में। नौ वर्षों तक उनको पढ़ने का कोई अवसर नहीं मिला। अपने सगे संबंधियों में उनके एक मामा गंगापुर में स्टेशन मास्टर थे। चार बरस उनके साथ गंगापुर में रहकर उन्होंने कक्षा चार तक की पढ़ाई की। फिर उनका दूसरा अध्याय शुरू हुआ। तीन बरस तक कोटा में रहकर उन्होंने आठवीं कक्षा पास की राजगढ़ से। इस तरह से राजगढ़, अलवर, सीकर, पिलानी, फिर उसके बाद इंटरमीडिएट करने के बाद उनका दूसरा जो जो जीवन शुरू होता है अध्ययन का, वह कानपुर, आगरा और प्रयाग से होता है। यानी उनका पूरा जो शैक्षिक समय है, काल है, वह उत्तर प्रदेश और राजस्थान के क्षेत्र में व्यतीत होता है। दसवीं कक्षा की परीक्षा पास करने में जो तीन तीन स्थानों का परिवर्तन होता है, हम देखकर आश्चर्य करते हैं कि दीनदयाल जी इतनी विषमताओं के बावजूद न केवल उस स्कूल में सबसे सर्वप्रथम आते हैं, बल्कि पूरे परीक्षा बोर्ड में सर्वप्रथम आते हैं। इससे उनको स्वर्ण पदक मिलता है। साथ ही स्कूल के जो संस्थापक हैं, उनकी ओर से उनको दस रुपये की मासिक छात्रवृत्ति मिलती है। और इसके बाद जब वो इंटरमीडिएट में जाते हैं, तब भी साधन विहीन बालक विद्यार्थी न केवल उस इंटर की कक्षा में सबसे अव्वल रहता है, बल्कि वहाँ पर भी बोर्ड में उनकी प्रथम श्रेणी आती है और वहाँ पर भी उन्हें स्वर्ण पदक दस रुपये का मासिक वह प्राप्त होता है। यूँ समझिए कि 25 बरस की अवस्था तक राजस्थान और उत्तर प्रदेश में लगभग ग्यारह स्थानों पर दीनदयाल जी का रहना हुआ। नए नए स्थान, नए नए लोगों से मुलाकात और सबसे एक आत्मीयता के भाव से जुड़ना, उनके साथ रहना और एक दिन बिछड़ जाना। कानपुर के दिनों में जब वो स्नातक कर रहे थे, तभी उनकी मुलाकात राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के संगठन से होती है। और ये अद्भुत संयोग है कि संघ के संस्थापक डॉक्टर हेडगेवार, वीर सावरकर, उनसे उनकी आत्मीयता बढ़ती है। और इसका प्रतिफल यह होता है कि दीनदयाल जी के चिंतन में स्वाधीनता आंदोलन के जितने बिंदु हैं वह सब शामिल हो जाते हैं। स्वयं दीनदयाल जी का जो व्यक्तित्व है इतना नैतिक और निष्ठावान है कि उनके जीवन की छोटी बड़ी घटनाओं से ही हम समझ सकते हैं कि यह व्यक्तित्व विश्व के मानक विचार स्थापना के क्षेत्र में सर्वोत्तम दिशा में जाएगा। पंडित दीनदयाल उपाध्याय जब छोटे थे तो एक छोटी सी घटना प्राप्त होती है। वो एक सब्जी वाली के पास सब्जी खरीदने पहुँचे। उनके जेब में चार पैसे थे और उनको ये पता था कि उसमें से एक सिक्का खोटा है। खोटा का मतलब काला पड़ गया है, घिस गया है, अब उसे कोई लेता नहीं है। तो उनको बातचीत करते हुए यह ध्यान नहीं रहा और उन्होंने दो पैसे दे दिए। जब लौटे तो उन्होंने देखा खोटा पैसा कहाँ है, तो उनको ज्ञात हो गया कि यह हमने सब्जी वाली को दे दिया। फिर लौट कर गए और उसके पूरे पैसे गले से खोज कर उस खोटे सिक्के को निकाला। तो उनके साथ जो उनके मित्र थे उन्होंने कहा कि इतना श्रम क्यों कर रहे थे? उन्होंने कहा कि नहीं, जब मैं सच्ची सब्जी खरीद के लाया हूँ तो सच्चा सिक्का भी देना चाहिए ना, यह तो गलती से मेरे हाथ लग गया था। एक स्वयं नैतिक बनकर और स्वयं नैतिक विचारों के साथ समाज में और जीवन में विचारनिष्ठ होकर कार्य करना उनके व्यक्तित्व की एक बहुत बड़ी विशेषता थी। और यह विशेषता उनके पूरे व्यक्तित्व और विचार में हमेशा कायम रहती है। वास्तव में भारतीय बौद्धिक इतिहास के अद्यतन मनीषी दीनदयाल जी संस्कृति और जनजीवन दोनों के बीच सेतु हैं। दोनों के बीच एक ऐसी कड़ी है जो आद्य को यानी परंपरा को वर्तमान प्रतिनिधित्व के योग्य बनाते हैं। उनके पास कोई भौतिक समृद्धि नहीं है, न राजनीतिक कोई पद है। भारतीय मनीषा किसी पद या भौतिक समृद्धि से परिभाषित होती भी नहीं है। विशुद्ध रूप से ज्ञानमय जीवन है। इसलिए हम कह सकते हैं कि भारतीय बौद्धिक इतिहास के मनीषी हैं पंडित दीनदयाल उपाध्याय। स्वयं के लिए भी वो कहा करते थे कि मैं तो राजनीति में संस्कृत का राजदूत हूँ। दीनदयाल जी की प्रकृति के प्रति जो दृष्टि है वह अद्भुत है और वह यह मान के चलते हैं कि प्रकृति बलवती होती है, उसके प्रतिकूल कार्य करने से अथवा उसकी ओर दुर्लक्ष्य करने से कष्ट होता है। प्रकृति को उन्नयन कर उसे संस्कृत बनाया जा सकता है।
अब प्रकृति और संस्कृति के बीच जो आप संबंध देख रहे हैं, जिसकी व्याख्या दीनदयाल जी कर रहे हैं, ऐसी ही व्याख्या दीनदयाल जी कर रहे हैं, ऐसी ही व्याख्या आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी कर रहे हैं, जो इनसे थोड़ा सा बड़े थे लेकिन इनके समकालीन हैं। यही परिभाषा श्री राम शर्मा आचार्य के यहाँ मिलेगा। यही परिभाषा हमारे शास्त्रों में संस्कृति के लिए रखा गया है। अब ये अद्भुत है कि प्रकृति को उन्नयन कर उसे संस्कृति बनाया जा सकता है। तो श्री राम शर्मा आचार्य जी ने कहा, भाई भूख लगना प्रकृति है, छीन झपट कर खाना विकृति है और मिल बांट कर खाना संस्कृति है। संस्कृति की जो अनुवादिक धारणा है, यानी संस्कृति जब हम कल्चर कहते हैं तो वह किसी जाति, किसी समाज के रहन सहन, नृत्य गीत, रुचि को कल्चर कहा जाता है या संस्कृति कह दिया जाता है। संस्कृति को कल्चर के अर्थ में लिया जाता है तो उसके मूलार्थ से विचलन हो जाता है, वास्तविकता ये नहीं है। तो दीनदयाल जी ने कहा कि प्रकृति को उन्नयन कर उसे संस्कृति बनाया जा सकता है, पर उसकी अवहेलना नहीं की जा सकती। आगे लिखते हैं कि आधुनिक मनोविज्ञान बताता है कि किस प्रकार मानव प्रकृति एवं भावों की अवहेलना से व्यक्ति के जीवन में अनेक रोग पैदा हो जाते हैं। ऐसा व्यक्ति प्रायः उदासीन, अनमना रहता है, उसकी कर्म शक्ति क्षीण हो जाती है अथवा विकृत होकर विपथगामिनी बन जाती है। व्यक्ति के समान राष्ट्र की प्रकृति के प्रतिकूल चलने पर अनेक व्यथाएँ उत्पन्न होती हैं। सुनिश्चित रूप से दीनदयाल जी यह मानकर चलते हैं कि भारत की एक अपनी प्रकृति है, अपनी एक धारणा है। वह जो धारणा है वही इस देश की अस्मिता है, इस देश की चिति है। दीनदयाल जी के चिंतन में जो चिति है, विराट है, संस्कृति है, फिर इसी पर आधारित एक आत्मानव दर्शन है। ये सब अत्यंत निगूढ़, पारिभाषिक और विविध अर्थों को अपने आप में संजोकर चलने वाली शब्दावलियाँ हैं। उन्हीं के वाक्य को मैं पुनः स्मरण कराता हूँ कि हमारी देशभक्ति तो राष्ट्र के संपूर्ण जन समाज के प्रति ममत्व की भावना के कारण है, जो कि एकात्मत्व का परिणाम है। व्यक्ति की आत्मा के समान ही राष्ट्र की भी आत्मा होती है। राष्ट्र की इस आत्मा को हमारे शास्त्रकारों ने चिति कहा है। राष्ट्र में जन है, राष्ट्र में समृद्धि है, राष्ट्र का एक भूखंड है, उसका अपना इतिहास है, अपनी परंपरा है। इसकी चर्चा इतिहासकारों ने, प्रबुद्ध जनों ने, विचारकों ने खूब की है। लेकिन राष्ट्र में कोई एक आत्मा होती है, राष्ट्र क्या एक सजीव अस्तित्व है, इसका परिचय तो सिर्फ दीनदयाल उपाध्याय के यहाँ ही मिलता है कि राष्ट्र एक एकात्म सत्ता है और उन्होंने विश्व के इतिहास की कई घटनाओं को उद्धृत कर कर यह सिद्ध किया कि राजनीति की शक्ति की यह सीमा है, अर्थ की शक्ति की यह सीमा है, विभिन्न तरह के विचार उत्पन्न होते हैं, धर्म दर्शन उत्पन्न होते हैं, उसकी ये ये सीमाएँ हैं। लेकिन जो राष्ट्र की मूलभूत आत्मा है, उसकी जो सजीव जीवन धारा है, वह सतत है और वही सबसे प्रधान है। इसलिए देशभक्ति को उन्होंने राष्ट्र की आत्मा से जोड़ा और यहीं से उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ का वह जो समय है, दौर है, दीनदयाल उपाध्याय ने एकात्म दर्शन, एकात्म मानव दर्शन का प्रतिपादन किया। ये भारतीय संस्कृति के स्वभाव में जो निहित एकात्म भाव है, उसको सामान्य प्रयोग और अनुभव में कैसे प्रस्तुत किया जाए, इसे अगर देखना हो तो हम दीनदयाल उपाध्याय के यहाँ देख सकते हैं। भारतीय संस्कृति का स्वभाव मूलतः एकात्म है। व्यवहारिक दर्शन का प्रतिपादन पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने किया। उनके अनुसार भारतीय संस्कृति की पहली विशेषता यह है कि वह संपूर्ण जीवन का, संपूर्ण सृष्टि का संकलित विचार करती है। इसका अर्थ है कि समाजों में बटे हुए प्रांतों, भाषा, विविध तरह की रुचियों, प्रवृत्तियों में बटे हुए देश की बात वह नहीं कर रहे हैं।
उनका दृष्टिकोण एक संपूर्ण सृष्टि का संकलित विचार है। उनकी पंक्ति है कि हमने संपूर्ण जीवन में मूलभूत एकता का दर्शन किया है। जो द्वैतवादी रहे, उन्होंने भी प्रकृति और पुरुष को एक दूसरे का विरोधी अथवा परस्पर संघर्षशील न मानकर पूरक ही माना। ये बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में पूरे विश्व में यह एक जो मनुष्य का अहंकार था कि वह प्रकृति पर विजय प्राप्त करेगा, उससे प्रकृति उसकी मुट्ठी में आ जाएगी। उसके बिल्कुल विपरीत यह कथन है कि प्रकृति स्वयं बलवती है, उसका आप एक तरह से संस्कार कर सकते हैं, उन्नयन कर सकते हैं, मनुष्य की प्रवृत्तियों को सही दिशा दे सकते हैं। एक नई स्थापना के रूप में दीनदयाल जी ने उस विज्ञान युग को संबोधित किया है। यह कहा कि जो द्वैत है, प्रकृति पुरुष, कोई बड़ा कोई छोटा नहीं रखा गया। इसका परिणाम है कि भारत में स्त्री और पुरुष में समानता पहले से ही स्थापित है और उनके बीच किसी संघर्ष की बात करना यह भी अमान्य है। जीवन की विविधता अंतर्भूत एकता का आविष्कार है और इसलिए उनमें परस्पर अनुकूलता, परस्पर पूरकता निहित है। दीनदयाल जी के विचार भी इसी तरह के सर्वसमावेशी और निर्विवादित विचार हैं, जैसे उन्नीसवीं और बीसवीं शताब्दी में भारत से विश्व भर के देशों में गए हुए विश्व कल्याण के मानवीय और आध्यात्मिक विचार, जिन्हें सर्वत्र स्वीकार किया गया। दीनदयाल जी ने एकात्म मानव दर्शन के विषय में कहा है कि भारत एवं भारत के बाहर की विविध विचारधाराओं का सम्यक विचार करते हुए और उन विचारों के सामर्थ्य एवं दुर्बलताओं को ध्यान में रखकर एकात्म मानव का विचार एक ऐसा मार्ग दिखाता है जो मानव को उसके आज तक के चिंतन, अनुभव एवं सिद्धि सभी से आगे ले जाता है। द्वितीय युद्ध के बाद विश्व भर की परिस्थिति तैयार हुई थी, भारत की परिस्थिति तैयार हुई थी। उसमें कोई भी ऐसा दर्शन नहीं था जो पूरे विश्व मानवता के लिए परिपूर्ण हो। विश्व की एकात्मता और शांति के लिए अनेक प्रयास होते रहे हैं, लेकिन ऐसा कोई वैचारिक आधार अब तक नहीं बना जो उन प्रयासों को व्यवहारिक बना सके। इसमें जो व्यवहारिक स्वीकृति है, एक विश्वात्मा की धारणा जैसे गीता में है। दीनदयाल जी ने अपने समय के विचारों की आलोचना करते हुए कहा है कि प्रजातंत्र में व्यक्ति स्वातंत्र तो है, परंतु उसका विकास पूंजीवादी व्यवस्था के साथ शोषण और केंद्रीयकरण के साधन के रूप में हुआ है। शोषण मिटाने के लिए आवश्यकता इस बात की है कि विश्व के वैचारिक अभाव की पूर्ति में एकात्म मानव दर्शन का सहयोग लिया जाए। पूरे विश्व को अखंडता, एकात्मता की दिशा में ले जाया जाए और इसके लिए एकात्म मानव दर्शन सबसे सहयोगी चिंतन हो सकता है। उनका विचार हमें बाधित नहीं करता है, हमें अवरुद्ध नहीं करता है, निरंतर चिंतन की दिशा में बढ़ने की प्रेरणा देता है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय के एकात्म दर्शन से हमें क्या सीखना है, इस पर विचार कीजिए। उनके कथन और उनके कर्म में, भविष्य दृष्टि में एक ऐसा मार्ग है जिस पर हम आज चलकर सुख समृद्धि शांति प्राप्त कर सकते हैं। सारी विषमताओं और आपसी कटुताओं को मिटा सकते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में, सामाजिक व्यवहार में, आर्थिक क्षेत्र में आज उस एकात्म भाव की आवश्यकता है जिससे मनुष्य को मनुष्य के प्रति ममत्व बढ़े और एक दूसरे में सहयोग की भावना पनपे, आत्मीय भावना उदित हो। इन्हीं उद्देश्यों की पूर्ति के लिए पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने एकात्म मानव दर्शन का हमारे सम्मुख प्रकटीकरण किया था। दीनदयाल जी, ये जो उनका व्यक्तित्व है, आरंभ से ही सर्वोत्तम है और बढ़ने की प्रेरणा देता है।
पंडित दीनदयाल उपाध्याय, एक अद्वितीय व्यक्तित्व। अभी आप सुन रहे थे ये वार्ता। वार्ताकार प्रोफेसर प्रमोद कुमार दुबे, भाषा शिक्षा विभाग NCERT ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, भारत।